नमस्कार दोस्तों सवागत है आपका इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टैब कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे यूटूब में फॉलो करते है तो प्लीज यह वाला फ्री टेलिग्राम चैनल जरूर जोइन कर लिएगा सार सब्सक्राइब कर लिए और इसको रखना तुरंथ कमेंट करके बता है दोस्तों नमस्कार स्टेडी फॉर सिविल स्वागत है यहां पे हम जो है आपकी यूपी प्यस्टी आयोग के द्वारा आरो और आरो की जो अपकमी वेकेंसी है उसके लिए पेट क्विस लगातार दे सब्सक्राइब कर सकते हैं जो आपके एक्जाम में सीधे या फिर इंडरेक्टली रूप से देखे जा सकते हैं फर्स्ट कुस्टन में कहा गया है माल्थस के जनसंक्या सिधान्द के अनुसार महामारी प्राकृतिक आपदा तथा युद्ध को क्या माना जाता है या किस या किसी से सम्द्धित है जनसंक्या से मुक्क रूप से यह दो प्राकार की बाते करते हैं कि जनसंक्या में जो वर्द्धी होती है वो जयामिती गट से होती है यानि कि कैसे 1, 1-2, 2-4, 4-8, 8-16 ठीक है पर अंतु जो उसी जनसंक्या के लिए अवश्यक वस्तूएं है या जो अन्य संसाधन है कहे लिए उसकी उत्पादक्ता में या उत्पादन में जो वरद्धी होती है वो अंकगरती रूप से यह आपने mathematics में शायद पढ़ा होगा तो अंकगरती रूप से होती है यानि कैसे एक, एक से दो, दो से तीन, तीन से चार इस प्रगार से ठीक, तो जा आपका जो balance है, population growth और food जो supply हो रही है, यानि यही resources की बात करें, तो उस population growth और food supply का जो balance है, उसको हम कैसे चेक कर सकते हैं, एक दो प्रकार के methods इन्हों ने दिये, preventive check और positive check, ठीक है, तो उसी क्रम में यहाँ पे थोड़ा इन से जोक और detail में बढ़िएगा, नेक्स्ट है, किसको जनसंख्या पर निबंद 1798 में, एक इनों ने titles एक कृति में जनसंख्या वृद्धि का सिधानत दिया, उसके straight इसको जाता है, तो वही यहाँ पे पूछा गया है, टाइटल है, उस work का कह लिजे, essay on population 1798, तो यह मालतस की theory वाला जो है, उसके बारे में इस चीज को डीटेल में पढ़िएगा, कई बार अक्सर questions पूछे आते हैं, अब इसमें दो statement है, कौन सा गलत है, देख लेते हैं, गलत पूछा गया है, या सही बहुत ध्यान से देखा करिए, मैं लगातार आपसे यह चीज पूछता हूँ, आपके questions जो है, चुकि इस वज से गलत हो जाते हैं, अक्सर, मालना घाटी हिमाचल प्रदेश में छोटा यूनान के रूप में प्रसिद्ध है, और संगला घाटी को बसपा घाटी के नाम से भी जाना जाता है, तो दोनों statement हमारे ये ठीक है, मालना घाटी हिमाचल प्रदेश में है, संगला घाटी कहां प आपका जो ये है श्रीका कुलम विखलप B में श्रीका कुलम और विशाका पत्नम ये दो स्थल हैं जो मुक्रूप से मैगनेज उत्पादन से संबने थे आंधर प्रदेश में ठिक बागी के विखलप ठीक है इनको देख लीजे दो स्थेट्मेंट फिर सहे कौन सा सही है हिंदुस्तान कॉपर लिम्टेट की स्थापना 1967 में की गई और ये देश में तामबे का अगरडी उत्पादक है तो बिल्कुल ठीक बात है ये हमारा एक पब्लिक सेक्टर इंटरपाइस की तरीके इस्टाबिश किया गया था और तो यहां पर हमारे माइका के डिपॉजिट्स पाय जाते हैं तो दोनों स्टेट्मेंट हमारे ठीक है मैगनीज उत्पादक शेत्र फिर सब कुछ है और राज का कौन सा युग मुस्मेलित नहीं है तो रत्नागिरी आपका महराष्ट्रा में है नागपूर, रत्नागिरी ये सब मैगनीज उत्पादक शेत्र है ये वाला गलत है अब बॉक्साइट का प्रमुखुद पादक शेत्र काला हांडी किस राज में है बॉक्साइट के जो शेत्र जैसे ये ओडिशा का एक स्थल है काला हांडी और इसके लावा संबल पूर भी यहां पे है ठीक है ये भी फेमस है दो स्ट्रेट्मेंट फिट से है सही को देखना है तो अबरक भारत में मुखिता जारखंड आंदरप्रदेश और तेलंगाना में पाए जाता है तो ये ठीक है अग्रडी जो ये राज्य है जहांपे इसकी उपस्तिती है इसके नक्षेपों की तो ये स्टेट्मेंट ठीक है और राजस्थान में अबरक के नक्षेप जो है अजनेर का जो एरिया है वहां के आसबास पाए जाता है अच्छा जरा हमको आप ये बताएं कि कौन सा राजी जो है ये अबरक का सबसे टॉप प्रेडूसर है ये जरा कॉमेंट करिए अब इसमें फिर सब देखें क्या सही नहीं है गोल्ड की बात करेंगे अब है एट डिगरी चैनल किसके बीच है तो ये लाटिटूड वाले हमने पहले भी देखे थे कि जैसे एट डिगरी यहां पर संगला वैली जो उत्राकंड लिखा है ये गलत हो जाएगा हिमाचल प्रदेश में संगला वैली है इसी को बस्पा वैली कहा जाता है भी आपसे उपर पूचा था ठीक ये के नौर डिस्टिक्ट जो है वहां अस्तित है बाकी के विकलब ठीक है इनको देख लीज इसके लोकेशन की बात करें तो ये जोरहाट मिस्ती थे असमराज में इसके स्थापना की बात करने थोड़ी सी तो 1988 में इसको जो है नौथ इस्टन रिजन में मुकरूप से जो आपको कह लिजे रेन बेस्ट फॉरेस्ट्री है उसके कुछ रिसर्च परपस से बागी के दो उपर के ऑप्शन जो है ये फॉरेस्ट रिसर्च देरादुन में है एरिड वाला जोदपूर में है फिर जह हमारे पास कुछ इंसिट्यूट्स हैं और लोकेशन सुमिलित क्या नहीं है तो इसमें अगर देखें तो इस्टिटूट फॉर फॉरेस्ट प्रोड लिगरी चनल आपका अंडवान और निकूबर आइलेंड जो है उसको सेपरेट करता है गंगा की सायक नदी इसमें से कौन सी नहीं है तो चंबल जो है यमूना से असूसेटेट है ये हो जाएगा बाकी की जो है ये सब आपकी इससे गंगा रिवर से मतलब उसकी सायक नदि है ये सब ब्रह्मपुत्रा की सायक है कई सारी उसमें ट्रैब्यूटरीज है पूरी लिस्ट देख लीजेगा एक बर ठिक सतलज रावी चनाब सिंगी ये सब किसकी ट्रैब्यूटरीज है तो इसकी इंडस की है न सिंदु नदी इसके अलावा जैसे शोक शिगार गिलगित ये सब कई नदिया है अब इसमें देखें बारत का राष्ट्रपती जो लिस्टिंग है वो लिखे हुई है तो कौन कार्यवाहक राष्ट्रपती नहीं रहा है यानि एक्टिंग कीमाल लिजे कोई पर्मनेंट प्रेसिडेंट का इलेक्शन नहीं है तो ऐसे स्तिती में ठीक है फकरुद दिनाली आहमद जो है ये बिसिकली प्रेसिडेंट थे 1974 से 77 तक ठीक लुनी के मृत्तियों के बाद बीडी जित्ती नहीं जो है यहाँ पर एक्टिंग प्रेसिडेंट के रूप में कार्य किया था और डी ऑप्शन को चुनेंगे हम इसमें से कौन सा व्य posterior कभी भी लोगसभा का अध्यक्ष नहीं रहा है याणि कि लोगसभा speaker की बात हो रही है निलम संजीव रेडी रहे हैं बलराम जाखड रवी राय रंगनात मिष्टिंग नहीं थे ठीक है अगर रंगनात मिष्ट्र के हम बात करें तो ये भारत के पू तो पहली बार जवालाल नहरु जी के निदन के बाद 1964 में गुलजारी लाल नंदा बने और फिर जो है इसमें शास्त्री जी के निदन के बाद भी बने थे 66 में गुदावरी नदी का उद्गमस थल कौन सा है तो त्रेमबक पहाड़ी या त्रेमबकेश्वर इसको कह लिजे नासिक डिस्ट्रिक्ट ऑफ महरास्ट्रा जो है ठीक है सेंटर ऑफ सोशल फॉरेस्ट्री एंड इको रिहाबिलिटेशन यह संस्थान कहां पर इस्थे थे तो यह उत्रपदेश में है प्रयागराज में नाथूला दर्रा तथा जिलेपला दर्रा किस घाटी में स्थे थे हैं तो बिसिकली हिमाले में देखेंगे सिक्किम का जो एरिया है सिक्की में और यह आपका यह बगल में जो भूटान है तो यहां की जो वैली है चुम्बी वैली कहते हैं इसको तो यहीं पर जो यह हमारे दोनों पासेस हैं इसकी लोकेशन है तो अब अलग से यह भी पूछा जाता कि यह बार की नाथूला पास किस स्टेट में है तो सिक्की मियाद रखेगा और यहां पर वैली जो है चुम्बी वैली चिकननेक वाला जो है दिया है थोड़ा इसके कॉंसेप्ट के बारे में थोड़ा डीटेल में देख लिजेगा मैप में हो सके तो सबसे आदा सोर्स होता है उसमें प्रोटीन की सही कौनसा सही है तो मिल्क यानि डूद की बात हो रही है फॉर एक्जामपल हम जैसे भैस के दूद का एक्जामपल ले लेते हैं तो दूद में पाए जाने वाला मुख्य प्रोटीन कैसीन होता है ठीक है यह ध्यान रखेगा बिल्कुल ठीक बात है और इसी कैसीन की उपस्तिती के कारण जो दूद का कलर है वो वाइट प्रतीत होता है ठीक तो यहां से हमारे दोनों स्टेटमेंट ठीक है अब है कि कौन सा कथन सही नहीं है तो अब गाय के दूद का एक्जामपल लेंगे तो गाय के दूद का रंग कैरोटीन के कारण पीला होता है तो अगर आपने खुद इस चीज़ को देखा हो गाय का दूद थाना तो हलका पीला पन आपको उसमें दिखता है तो यह बात बिल्गुल ठीक है कारोटीन के कारण यह पीला होता है और जो वसाम घुलंशिल विटामिन है विटामिन बी और सी है तो यह वाला स्टेट्मेंट हमारा सही नहीं है क्यों नहीं सही है दो प्रकार के विटामिन हमने आपको पहले बता रखे है एक होता है फैट सॉलूबल एक वाटर सॉलूबल तो फैट सॉलूबल में सुरी पहले water वाले देख लेंगे, तो water soluble में vitamin B और C आते हैं, इसके अलावा जितने होंगे वो fat soluble होंगे, तो यहां पर B और C वसा में लिखा था, तो इसी वज़े से यह गलत है, vitamin B2 का अन्य नाम क्या है, हमने पहले बता रखा आपको कि chemical name अक्सर पूछ ले आते हैं, या फिर उसको chemical ही नाम दे करके आपसे question कुछ अलग तरीके से पूछा जाएगा, तो riboflavin, vitamin B2 का नाम होता है, विटामिन B का जो है, B12 तक के जितने भी नाम हैं प्लीज एक बार देखिएगा, इसमें कौन सा कथन सही है, देखे golden चावल, golden rice की बात करें, ये काफी important question है, UPPSC आयोग इस पे कई बार question पूछ चुका है, आगे भी पूछ सकता है, basically एक प्रकार का modified rice है, genetically modified rice है, तो vitamin A का परचुरतम सुरोथ है, ये बात बिल्गूल ठीक है, होता क्या है, कि जैसे genetically modified किया गया है, बीटा कारोटीन जो की normally आप जो सामाने चावल बनाते हैं, उसमें produced नहीं होता है, लेकिन यहाँ पर जो ये golden rice को डेवलब किया गया है, उसमें बीटा कारोटीन नाम का जो है, आपको जो आप ये चावल खाएंगे, तो बीटा कारोटीन आपको इससे प्राप्त होगा, जो की आपके बॉड़ी में जब metabolic reaction होगे, तो वो convert होगा vitamin A में, तो इस वज़े से ये vitamin A की deficiency, जो बॉड़ी में उसको पूरा करने में काफी helpful है, ये golden rice, तो ध्यान रखेंगे, ये बाट ठीक है, और वही आगे लिखा कि vitamin A बॉड़ी को प्रतिरक्षा, यानि कि जो immunity है, वो प्रदान करता है, और आपकी आँखों के लिए विशेशकर जरूरी है, ये बात आप बच्पन से पढ़ते आया होंगे, ठीक, तो दोनों बाते ठीक हैं, यहाँ पर हमारे पास तीन statement है, और कौन सा सही नहीं है, तो वसा का पाचन करने वाला enzyme, जो की lipase है, ये कृत के द्वारा स्रावित होता, ये statement ही गलत है, इसका स्रावण की अगर हम बात करें, तो अगनाशय से हो गई है, ठीक है, आपके pan-kriyas से, तो ये हमारा गलत है, बाकी के दो अन्य विकल्ब जो है, वो ठीक हैं, अब इसमें से कौन सा योगी के एक विटामिन नहीं है, तो इसमें थाइरॉक्सिन, बिसिकली हमारा जो थाइरॉइड ग्लैंड से, से क्रेट होता है, क्या है, ये होर्मोन है, विट्गान की शाखा और निथोलोजी, किसके अध्यान से सम्बन दित है, तो ये हमारा जोलोजी के एक ब्राइच होती है, जो की study of birds से सम्बन दित है, ठीक है, पक्षियों का अध्यान होता है, जिव विज्डान की शाखा, mammology किसके दिन से संबंदित है यहाँ पर यह statement इंगलिश में नहीं है लेकिन फिर भी यह समझ जाएंगे अब तो उनला के यहाँ पर जो study of mammals होता है that is known as mammology अब इसमें है क्या सुमेलित नहीं है studies है कुछ है न hematology जो d option में लिखा है यह हमारा जो especially blood disorders होते हैं उससे संबंदित है अब फिर सब देखे क्या सुमेलित नहीं है तो इसमें myology जो है यह basically हमारा scientific study होता है कि इसकी human body की जो हमारी जैसे muscles है तो muscle का structure, types, functions इन सब चीजों की studies में होती है Central Drug Research Institute कहां परिस्तित है इसकी location जो है उत्रप्रदेश की capital लखनव अब यहां पर institutions हैं और location लिखा हुआ है तो कौन सा सुमेलित नहीं है तो यहां पर National Bureau of Plant Genetic Resources Kolkata लिखा है यह New Delhi में है फिर से हमारे पास तीन इस्तित्यूट्स हैं और location कौन सा यूग में गलत है तो यहां पर तीनों हमारे ठीक है इनको देख लिजे इसमें से कुछ भी गलत नहीं है Next है DNA Fingerprinting तथा नैदानी की केंदर कहां परिस्तित है DNA Fingerprinting and Diagnostic Center यह हैदराबाद में है बीर बल साहनी वनस्पति विज्ञान संस्थान कहां परिस्तित है यह इस्तित्यूट्स पूछा जाते है इनकी पूरी लिस्टिंग आप देखेगा एक बार जरूर लखनाव में यह भी है इनसुलिन का अविशकार किस विज्ञानिक ने किया था इसके बारे में सबसे पहले किस ने खोच की और बताया तो यह आप हॉर्मोन जो पड़ते हैं इनसुलिन तो फ्रेडरिक बैंटिंग है ने फ्रेडरिक ग्रांट बैंटिंग जो है इनका नाम था उनिवरस्टी ओफ टोरेंटो में इन्होंने अराउंड जो है तो पोलियो की वैक्सीन को डिवलब करने करे श्रेक इसको जाता है जोनास साल्क ठिक रॉबर्ट कोच गलत था अब इसमें देखें कौन सा यूग में गलत है हमारे human body से संबंदित कुछ facts लिखे हुए है इसमें संपूर शरीर में रखत का आयतन यानि कि जो हमारे पूरे body में blood as a volume हम देखें तो ये 5-6 liter ही होता है 8-9 liter नहीं निमनलिकित में से सबसे बड़ी अंतह श्रावी ग्रंती कौन से है तो endocrine gland जो सबसे body में कहले है largest माना चाता है that is thyroid gland option B अब इसमें देखें कौन सा कथन सही नहीं है तो मानव के मस्तिष्ट का भार 1400 ग्राम लगबग होता है human brain की अगर हम बात करें तो ये जो है 1400 ग्राम के आसपास जो है इसका वज़न होता है लेकिन फिर भी इसमें थोड़ी सी classification आपको बता देंगे जिसे अगर मानव एक पूरा जैसे है न human की बात की जाए तो 1400 ग्राम के आसपास अगर पूछे तो basically ये जो range होती है 1200 ग्राम से 1400 ग्राम तक होती है इन particular बात करें तो जैसे जो पुरुष होता है उसका brain लगबग 1350 ग्राम के आसपास होता है और महिलाओं की बात करें तो ये लगबग 1200 ग्राम ही होता है तो थोड़ा इस चीज़ को ध्यान रखना है second है सर्वदाता रखता समूँ AB समूँ है तो और सर्वग्राही रखता समूँ O है तो ये आपस में इंटर्चेंज किये होगा है तो ये दोनों statement गलत हो जाएंगे इसमें से कौन सी सबसे बड़ी श्वेत रखत कड़िका है human body में देखेंगे जैसे ये leukocides के class में तो सबसे बड़ा monocides होते हैं ठीक है तोड़ा इनके बारे में डीटेल ने पढ़िएगा अंदिम प्रश्न देखेंगे इस वीडियो का monocides से समंदित कौन सा युग में सही सुमयलित नहीं है सबसे बड़ी हड़ी फीमर होती है पैर की है ना smallest जो होती स्टेपी कान में smallest muscle है ना stepidious और cranial तंत्रिकाओं की संख्या तेरा ये वाला गलत है ये कितनी होती है जराए आप ये हमको comment करके बताइए तो cranial nerves की संख्या ठिक और इस वीडियो को हम series को आगे अगले वीडियो में continue करेंगे मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक ले नमस्कार जैहिंद